हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए यहाँ पे मैं entranceexam वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए एक हेल्पफुल वीडियो ये लेके आई हूँ। देखिए आप लोग देख सकते हैं ये स्विमिंग का मेरे पास में पेपर है। इसी तरीके का पेपर पैटर्न आप लोगों के सामने आएगा। ये हालांकि ऑफलाइन पेपर का है, जब आप लोगों के ऑफलाइन एग्जाम होते थे। अब तो कुछ खैर कई सालों से ऑनलाइन एग्जाम होने लगे, ऑफलाइन जब होता था तब का है। लेकिन आप लोगों को आइडिया मिल जाएगा कि जैसे आप लोगों को पता सेवेंटी फाइव जो क्वेश्चन है वो थ्योरी के आएंगे, ट्वेंटी फाइव में आपके मैथ्स रीजनिंग रहेंगे, ठीक है। तो उसी बिल्कुल उसी पेपर पैटर्न पे आधारित अब कंप्यूटर में आने लगा, आपका सीबीटी एग्जाम होने लगा, लेकिन इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। चलिए दिखाती, देख सकते हैं आप बुकलेट नंबर भी यहाँ पे डला हुआ है, ट्रेड भी डला हुआ, रोल नंबर, देखिए सब कुछ एकदम जैसे ओरिजिनल पेपर ही है ये, ठीक है। ऐसा मत सोचिएगा कहीं से, ये ओरिजिनल पेपर ही है। और मेरे ऑनलाइन क्लासों में आप लोगों को बता दूं, जैसे यहाँ पे स्विमिंग का मैं लेके आई हूँ, fashion design technology, swimming technology और एम्ब्रॉयडरी, इन सभी के बहुत सारे ओरिजिनल पेपर सॉल्व भी करवाए जाते हैं। पहले ट्रेड थ्योरी पढ़ाया जाता है डिटेल में, फिर इसके बाद एमसीक्यू, फिर ये पेपर से और भी बहुत सारे ऐसे मटेरियल है जो कि मैं करवाती हूँ। अभी जैसे कि आप लोगों को मैं बता भी चुकी हूँ कि मैंने फ्री क्लासेस रखी हैं छब्बीस से लेके तीस तक की, ठीक है, जो आज से आप लोगों के स्टार्ट है सेवन पी एम पे, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, इन क्लासों को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी भी आपके पास में टाइमिंग है, पाँच दिन की क्लासें तो मैंने रखी हैं, ठीक है। अगर बच्चों का इंटरेस्ट देखूंगी कि जैसा उनका इंटरेस्ट होगा पढ़ाई के प्रति, अगर वो इंटरेस्टेड होंगे तो मैं क्लासों का टाइमिंग और बढ़ा दूंगी, ठीक है। पाँच दिन से ज़्यादा पढ़ाऊंगी, टाइमिंग और दूंगी और मटेरियल पूरा का पूरा मिलेगा। काफ़ी कुछ करवाने की कोशिश करूंगी जिससे कि हेल्प मिल सके उन लोगों को, बहुत अच्छी तरीके से एग्ज़ाम की तैयारी हो जाए। देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जैसे मैथ्स है, रीजनिंग है आपका, और ट्रेड थ्योरी में एमसीक्यू वगैरह है। बहुत सारी चीज़ें जितना ज़्यादा से ज़्यादा करवा पाऊँगी मैं करवाऊँगी। और देखिए अभी तक जिसने क्लास को ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर सकते हैं। फिर से बता देती हूँ, संतानवे इक्कीस बहत्तर पंद्रह पिचहत्तर, ठीक है, nine seven two one seven two one five seven five. इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कांटेक्ट करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप लोग ऑनलाइन क्लासों को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए देखती हूँ, दिखाती हूँ अब आप लोगों को कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस पेपर पैटर्न से आपको बहुत, विश्वास मानिए, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर देती हूँ। होने को तो इसमें सेवेंटी फाइव, जैसे कि आपके पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग भी सेवेंटी फाइव, जैसे मैंने बता दिया, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे आपके ट्रेड के, ट्वेंटी फाइव में, ट्वेंटी फाइव में आपके आएंगे मैथ्स के, रीजनिंग के क्वेश्चन, जिसमें कि सत्रह अठारह आपके रहेंगे आपके मैथ के और जो सात आठ रहेंगे आपके रीजनिंग के क्वेश्चन। लग बाई चांस किसी सेट में एक दो जीएस वगैरह के क्वेश्चन जीएस जी के, के पूछ लेता है, नहीं तो नहीं, ठीक है। चलिए अब दिखाती हूँ यहाँ पे कैसे क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है। अब ये जिसका भी पेपर रहा होगा उस टाइमिंग पे, मुझे तो खैर काफ़ी जगह से कलेक्शन किया हुआ है मैंने। अब देखिए उसने बहुत सारे निशान लगाए, पर यहाँ पे मैं करेक्ट निशान लगा के आप लोगों को बताती हूँ कौन सा आंसर होगा।
देखिए यहाँ पूछा गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में लॉन्ड्री प्रेस का वजन कितने पाउंड तक होता है। देखिए लॉन्ड्री प्रेस का पूछा है, ऑप्शन ए है दस से बीस पाउंड, ऑप्शन बी है बीस से तीस पाउंड, ऑप्शन सी है दो से आठ पाउंड, ऑप्शन डी है पच्चीस से तीस पाउंड। तो कितना होता है? दस से बीस पाउंड होता है, ऑप्शन ए। ठीक, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा कपड़ा श्रिंक नहीं करेंगे? देखिए श्रिंकेज नहीं होता है, उसके बारे में पूछा गया जा रहा। देखिए पेपर में आप एक चीज़ का और ध्यान रखेंगे, है वाले पे तो ध्यान रखेंगे और इसमें पूछ रहा नहीं, नहीं वाले पे आप विशेष तौर पे ध्यान रखेंगे कि नहीं पूछ रहा क्वेश्चन में। ऑप्शन ए है सूती, ऑप्शन बी है ऊनी, ऑप्शन सी है सिंथेटिक, ऑप्शन डी है सिल्क। तो करेक्ट आंसर है आपका सिंथेटिक। अब नेक्स्ट देखते हैं, बड़ी कैंची की लंबाई कितनी होती है। देखिए बड़ी कैंची की लंबाई पूछी गई है आपसे, ठीक है। ऑप्शन ए है 25 सेंटीमीटर से 35 सेंटीमीटर, ऑप्शन बी है 35 सेंटीमीटर से 40 सेंटीमीटर, ऑप्शन सी है आपके पास में 15 सेंटीमीटर से 20 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी है 15 सेंटीमीटर से 25 सेंटीमीटर। तो कितनी होती है? 25 से 35 सेंटीमीटर होती है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए इसी तरीके का आपके सामने पेपर खुल के भी आएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा। आप जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल रहेंगे उस लैंग्वेज में क्वेश्चनों को करिएगा, क्योंकि आपको तो टिक मार्क करना है, तो किसी भी लैंग्वेज में आपको। और देखिए मैं तो यही कहूँगी हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़िएगा क्वेश्चन को, ठीक है, क्योंकि कई बार होता है ना मीनिंग कुछ और निकल रहा होता है। इंग्लिश में जो हम रेगुलरली यूज़ कर रहे होते हैं वर्ड, वो वर्ड हमारे ज़बान पर रटा रहता है, उसका हिंदी कभी-कभी होता है थोड़ा हार्ड they देता है। कभी-कभी हिंदी में समझ में आता है, इंग्लिश में नहीं आता, तो दोनों लैंग्वेज में आप लोग पढ़िएगा, पढ़ के आंसर करिएगा। ऐसा नहीं है फटाफट एक ही जो है हम लैंग्वेज पढ़े आंसर कर दिए, दोनों को आराम से रिलैक्स होकर करिएगा, क्योंकि माइनस मार्किंग आपकी नहीं है, जैसा कि आप लोगों को पता भी होगा। तो पूरे के पूरे हंड्रेड क्वेश्चन करने हैं हमको, तो बहुत रिलैक्स होकर करिएगा पेपर। चलिए यहाँ पे देखते हैं अगला क्वेश्चन। सीने का नाप अड़तीस इंच है तो उसका एक बटे चार भाग है। देखिए अड़तीस का आप थर्टी एट का वन फोर निकाल लेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, आप निकाल के देख लीजिएगा नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आ जाएगा वन फोर। चलिए आगे देखते हैं, रफू कितने प्रकार की होती है। देखिए क्वेश्चन अच्छा नहीं बल्कि बहुत अच्छा है, और जिसने थ्योरी डिटेल में पढ़ी होगी वो तो तुरंत के तुरंत कर ले जाएगा। मेरे द्वारा तो ऑनलाइन क्लासों में थ्योरी ही पहले पढ़ाई जाती है, आप लोगों ने भी जिसने थ्योरी किया होगा बहुत आराम से कर ले जाएंगे। रफू कितने प्रकार की होती है? चार प्रकार की, दो प्रकार के, आठ प्रकार के, छः प्रकार के। तो देखिए रफू आपकी छः प्रकार की होती है। आप लोग लिखना चाहें तो लिख भी लीजिए, नॉलेज में होना जरूरी है हर एक चीज़। पहले नंबर पर होता है आकार के अनुसार रफू, सेकंड नंबर पे होता है आपका स्लैश रफू, थर्ड होता है आपका मजबूती प्रदान करने वाला रफू, फोर्थ नंबर पे होता है एक तरफा रफू, फिफ्थ नंबर पे है कोने के आकार वाला रफू, और सिक्स नंबर पे है आपका मशीनी रफू।
ये आपके छह प्रकार हैं, दिमाग में रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं सिक्स क्वेश्चन पे। सेल्वेज क्या होता है? देखिए सेल्वेज के बारे में पूछा गया कि सेल्वेज क्या होता है। कपड़े का किनारा, कपड़े के आखिरी छोर, कपड़ा काटने के बाद निकलने वाला धागा, ये कपड़े से बना बॉर्डर। तो क्या होता है? कपड़ों का किनारा होता है सेल्वेज। चलिए आगे चलते देखिए आपका यहाँ पे सामने इंग्लिश में भी सब चीज़ लिखा हुआ है, ठीक। चलिए मैं तो हिंदी में आप लोगों को बता रही हूँ। अब चलिए इसमें देखते हैं इनमें से कौन सा आयरनिंग का चिन्ह है। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है तीन साल कंटिन्यू पूछा गया क्वेश्चन है ये, ठीक है। कौन सा चिन्ह है? अभी लास्ट ईयर भी बच्चों ने ये वाले क्वेश्चन का मुझे फ़ोटो भेजा कि मैम आपने जो पढ़ाया था सेम यही क्वेश्चन आ गया। अब देखिए इसमें आयरनिंग का चिन्ह आपके सामने ए है, ऑप्शन बी है, आपके सामने सी है, डी है। तो कौन सा चिन्ह है? आपके सामने जो ए वाला है यही क्या है आपका आयरनिंग का ये चिन्ह है, ठीक, ये आयरनिंग का है ऑप्शन ए। अब देखते हैं मशीन के किस पुर्जे से कपड़ा आगे पीछे खिसकता है। देखिए मशीन का वो कौन सा पुर्जा होता है जिससे कपड़ा आगे पीछे होता है? प्रेशर फुट, फीड डॉग, आपका हैंडल ड्राइवर, उपरोक्त सभी। तो कौन सा होता है? आपका फीड डॉग होता है। निम्न में कौन सा भिन्न मिलान है? देखिए भिन्न मिलान की अलग मिलान की बात की जा रही है। ट्रिम, ऑप्शन ए है ट्रिम, लेस गोटा, जिप। देखिए लेस गोटे तो आपके ट्रिमिंग में आ जाते हैं, लेकिन जिप आपका फास्टनर में आता है। तो ये क्या है? ये अलग है बिल्कुल, इसमें से अलग आपको छांटना है जो अलग होता है, ठीक है। सीम बाउंड है, फ्रेंच है, उपकरण है आपका स्केल है, फ्रेंच कर्व है, पेपर है, ठीक है। और मशीनी उपकरण में आपका क्या है? रील धागा सुई। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, मशीनी उपकरण में आपका जो है रील धागा सुई आता है, तो इसीलिए ऑप्शन डी करेक्ट आंसर। अब आगे देखते हैं हम लोग, एक साथ लंबाई चौड़ाई की रेखाएं किस स्केल से खींची जा सकती है? देखिए एक साथ में हम लंबाई चौड़ाई की रेखाएं खींचना चाहते हैं तो किस स्केल से हम खींच सकते हैं? Foot scale, card scale, L scale या फिर टेलर कर्व। तो हम किससे खींच सकते हैं? L scale, option C. अब देखते हैं सिलाई कार्य करने की कला क्या कहलाती है। देखिए सिलाई का जो हम काम करते हैं उस ये हमारी जो सिलाई का हम काम करते हैं ये क्या है? ये हमारी एक कला है। इस कला को हम क्या नाम देते हैं उसके बारे में पूछा जा रहा है। टेलरिंग, कटिंग, ड्राफ्टिंग, डिजाइनिंग। तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम टेलरिंग कहते हैं। सिलाई में कितनी प्रकार की सुई प्रयोग करते हैं? देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है। सिलाई में हम कितनी प्रकार की सुई का यूज़ करते हैं? ऑप्शन ए है एक, ऑप्शन बी है दो, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है चार। तो हम कितने प्रकार की सुइयों का यूज़ करते हैं? हम टू टाइप्स का यूज़ करते हैं, हाथ की सुई या मशीन की सुई, ठीक है। इन दोनों टाइप की सुइयों का हम यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं, सिल्क कपड़ा कितने प्रकार का होता है? अब देखिए इसमें सिल्क कपड़े की बात की जा रही है, कितने प्रकार का होता है। ऑप्शन ए है शुद्ध और कृत्रिम, ऑप्शन बी है शुद्ध, सिर्फ शुद्ध सिल्क, ऑप्शन सी है हमारे सामने सिर्फ कृत्रिम सिल्क, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है शुद्ध और कृत्रिम सिल्क, ऑप्शन ए। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। आगे का भी थोड़ा सा क्वेश्चन आप लोगों के साथ में डिस्कस कर देती हूँ, जिससे आप लोगों को थोड़ा सा पेपर समझने में आसानी रहेगा। डुप्लेक्स बोर्ड का प्रयोग वस्त्र के किन विशेष हिस्सों को प्रेस करने के लिए किया जाता है? देखिए डुप्लेक्स बोर्ड का हम किस लिए यूज़ करते हैं उसके बारे में पूछा जा रहा। ऑप्शन ए है लहंगा सूट कमीज की सिलाई, ऑप्शन बी है कंधे डाट निक्कर की पिछली सिलाई, ऑप्शन सी है कब बच्चों के कपड़ों की सिलाई, ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। तो जो इसका करेक्ट आंसर है ना वो है ऑप्शन बी, कंधे डाट निक्कर की पिछली सिलाई के लिए हम प्रेस करने के लिए हम क्या करते हैं, डुप्लेक्स बोर्ड का यूज़ करते हैं। ठीक है, आप डुप्लेक्स बोर्ड का एक बार अपनी बुक में, जो आईटीआई लेवल के आपके पास में कोई ना बुक, कोई बुक होगी, डुप्लेक्स बोर्ड का आप लोग फोटो देख लीजिएगा, क्योंकि एक साल entranceexam में डुप्लेक्स बोर्ड का फोटो देख के पूछ लिया गया था ये कौन सा टूल्स है। ठीक है, क्योंकि आपके फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन भी आते हैं। चलिए देखते हैं, वेल्ट पॉकेट किस कपड़े में लगाए जाते हैं। देखिए वेल्ट पॉकेट के बारे में बात की जा रही है। ऑप्शन ए है जैकेट, ऑप्शन बी है टी शर्ट, ऑप्शन सी है आपका स्कर्ट, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो किसमें लगाई जाती है? आपके जैकेट में लगाई जाती है। अब आगे देखते हैं, नाप लेते समय क्या सावधानियां रखते हैं। नाप लेते समय क्या सावधानियां रखते हैं उसके बारे में पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है सही उपकरण का प्रयोग, ऑप्शन बी है गोलाई में नाप लेते समय एक उंगली का मार्जिन लेते हैं, ऑप्शन सी है आदमी को सही तरीके से खड़ा होना चाहिए, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी। हम हर चीज़ का ध्यान रखते हैं, सही टूल्स इक्विपमेंट का यूज़ करेंगे तो हमारा नाप सही आएगा। गोलाई में नाप लेते समय हम क्या करते हैं, हम उंगली का क्या करते हैं, एक उंगली का हम मार्जिन रखते हैं और जो जिसका हम नाप ले रहे हैं ना वो सही तरीके से खड़ा भी हुआ होना चाहिए। उपरोक्त में से सभी, हम सभी के सभी का हम ध्यान रखते हैं, सावधानियां रखते हैं। आगे देखते हैं हम लोग, चलिए देखते हैं हम लोग आगे। शेयरिंग किन कपड़ों में प्रयोग किए जाते हैं। देखिए शेयरिंग किन कपड़ों में हम प्रयोग करते हैं उसके बारे में बात की जा रही है। ऑप्शन ए है ग्लव्स, ऑप्शन बी है निट्स, ऑप्शन सी है आपका स्विमिंग सूट, ऑप्शन डी है उपरोक्त में सभी। तो हम किसमें यूज़ करते हैं शेयरिंग? हम निट्स में यूज़ करते हैं। देखिए नीटिंग क्या होती है, वीविंग क्या होती है, हर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, तो हम किसमें यूज़ करते हैं, हम निट्स में यूज़ करते हैं। स्लाइडिंग प्लेट किसे कहते हैं? देखिए स्लाइडिंग प्लेट किसे कहते हैं, bed slide plate, needle plate, आपका टेंशन प्लेट, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हम किसे कहते हैं, हम बेड स्लाइड प्लेट को कहते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सुमेल युग्म है, कौन एकदम मैचिंग सही है उसके बारे में बात की जा रही है। तिरछी रेखा लंबा व्यक्ति, ऑप्शन बी है आड़ी रेखा मोटा व्यक्ति, ऑप्शन सी है पतली रेखा छोटा व्यक्ति, ऑप्शन डी है आपका खड़ा रेखा पतला व्यक्ति। तो हम जो पतली पतली रेखा वाला यूज़ करते हैं ना, छोटे व्यक्ति की हाइट जो है उससे क्या होती है, थोड़ी लंबी प्रतीत होती है, इसीलिए ऑप्शन सी। चलिए आगे देखते हैं। कपड़ा काटने से पहले क्या बातें ज़रूरी होती है। देखिए हम कपड़ा काटना चाहते हैं तो कपड़ा काटने से पहले हमको क्या चीज़ें जानना ज़रूरी होता उसके बारे में बात की जा रही है। ले, सही लेआउट पैटर्न को तैयार करना, ऑप्शन सी है कपड़े का उचित हिसाब, उपरोक्त में से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त में से सभी। ठीक है, कपड़ा काटने से पहले लेआउट का भी ध्यान रखेंगे कि पैटर्न को भी तैयार करेंगे, कपड़े का उचित हिसाब किताब भी लगा लेंगे, सभी चीज़ों का, तो उपरोक्त में से सभी। अब चलिए देखते हैं हम लोग अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, टेढ़ा कच्चा टाका कहाँ प्रयोग किए जाते हैं। देखिए टेढ़ा कच्चे टाके का यूज़ कहाँ पे करते हैं। ऑप्शन ए है स्कर्ट की हेम पर, ऑप्शन बी है जेबों पर और जेबों पर कोट के सामने बेल्ट पर, ऑप्शन सी है पेंट के अंदर की सिलाई पर, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से सभी। तो हम टेढ़ा कच्चा का यूज़ करते हैं जेबों पर, कोट के सामने बेल्ट पर। ठीक है, जैसे कि कोई अच्छी कंपनी के जैसे कोट रेमंड वगैरह है और अच्छी जो कंपनीज है वो लोग क्या करते हैं, टेढ़ा कच्चा करके पूरा का पूरा कोट पूरा बना लेते हैं, फिर आपको ट्राई करने के लिए बुलाते हैं। आपको अगर कोई सुधार करवाना है तो वहीं पे आप करवा देते हैं, फिर वो उसकी फाइनल सिलाई करते हैं। देखिए ये सब चीज़ें हम थ्योरी जब पढ़ाते हैं तो डिटेल में स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं एक एक चीज़, ताकि बच्चा थ्योरी में से डिटेल में से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ। तो क्वेश्चन देखते ही तुरंत की तुरंत ऑप्शन टिक कर ले जाए। तो कहाँ पे किया जाता है, जेबों पर, कोट के सामने, बेल्ट पर, ऑप्शन बी। अब आगे देखते हैं, लेआउट बनाने के लिए किस पेपर का प्रयोग करना चाहिए। लेआउट बनाना है हमको, किस पेपर का हम यूज़ करेंगे उसके बारे में बात की जा रही। बांस paper, chart paper, newspaper, card paper. तो हम किस चीज़ का यूज़ करते हैं, ऑप्शन ए, बांस पेपर का यूज़ करते हैं। आगे देखते हैं हम लोग। देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, आप लोग देख लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है, ऐसे आप लोगों के सामने आएगा। ये पेपर पैटर्न बिल्कुल इसी तरीके का आएगा। इसमें आगे मैथ के भी क्वेश्चन दिए हुए, रीजनिंग के भी दिए हुए, पूरे हंड्रेड नंबर का ये पूरा पूरा पेपर है। लेकिन यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चन को डिस्कस कर देती हूँ आप लोगों के सामने, जिससे आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। बाकी तो ऑनलाइन क्लासों में पूरा सब कुछ जो है स्टेप बाय स्टेप चलता ही है। चलिए देखते हैं, गोटा, सितारा, लेस, मोती को क्या कहते हैं। देखिए गोटा है, सितारा है, लेस है, मोती है, इसको हम क्या कहते हैं। हर चीज़ का एक नाम होता है, तो इसको हम क्या कहते हैं। टूल्स, ट्रिमिंग, पैटर्न, फेसिंग, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम ट्रिमिंग कहते हैं। अब देखिए कोर्स धागा कहते हैं। देखिए कोर्स जो धागा होता है, कोर्स थ्रेड के बारे में पूछा जा रहा है, वो कौन सा होता है? थिन थ्रेड, ऑप्शन बी है मीडियम थ्रेड, ऑप्शन सी है मोटा थ्रेड, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से सभी। तो वो क्या होता है? ऑप्शन सी मोटा थ्रेड, ठीक है, वो मोटा धागा होता है आपका कोर्स थ्रेड जो होता है। अब देखते हैं अक्रॉस बैक की माप शरीर पर कैसे लेंगे। देखिए अक्रॉस बैक है उसकी माप हम शरीर पर कैसे लेंगे? लंबाई में, चौड़ाई में, गोलाई में, उपरोक्त में से कोई नहीं। जैसे कि आप लोगों को पता है अक्रॉस बैक के हम कैसे लेंगे, चौड़ाई में लेंगे, ऑप्शन बी। चलिए आगे भी देख लेते हैं हम थोड़ा सा। मैं तो यही कहूँगी आप लोग ऑनलाइन फ्री क्लासेस को ज्वाइन करिए, क्योंकि फ़ीस कुछ है नहीं, उससे आप लोगों को हेल्प नहीं बल्कि काफ़ी हेल्प मिलेगी क्लासों में। आप लोग यकीन करिए बहुत हेल्प मिलेगी। आप लोग जो है ऑनलाइन क्लासों को ज्वाइन करिए, फ़ीस देनी नहीं है तो क्या जा रहा आपका, रीजनिंग है, मैथ है, थ्योरी है, कुछ पढ़ेंगे तो कुछ तो आएगा समझ में, उसमें से कुछ क्वेश्चन तो मिल जाएंगे हो सकता है आप लोगों के पेपर में। चलिए रेगनल आस्तीन का प्रयोग किन कपड़ों में होता है? देखिए रेगनल आस्तीन का प्रयोग किन कपड़ों में होता है उसके बारे में पूछा जा रहा है। टी शर्ट, हाउस कोट, आपका प्रिंसेस टॉप या फिर आपका उपरोक्त सभी में। तो किस में किया जाता है? टी शर्ट में किया जाता है। सिलाई करते समय मशीन में कपड़ा दबाने के लिए कौन सा पुर्जा होता है? देखिए जब हम सिलाई करते हैं तो मशीन में हम कपड़ा दबाने के लिए कौन से पुर्जे का यूज़ करते हैं उसके बारे में पूछा जा रहा है। Pressure foot bar, pressure foot screw, pressure bar, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हम किसका यूज़ करते हैं? प्रेशर फुट बार का यूज़ करते हैं। ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। सिलाई के मुख्य सिद्धांत हैं। सिलाई के मुख्य सिद्धांत क्या है? सही कपड़े का चुनाव, सही नाप लेना, अच्छी फिटिंग, उपरोक्त में से सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त में सभी। हम सही तरीके से कपड़े को चॉइस भी करते हैं, ठीक है, उसका नाप भी लेते हैं। हम सही तरीके से नाप लेंगे, उसकी कटिंग अच्छी करेंगे, स्टिचिंग अच्छी करेंगे तो हमारी फिटिंग अच्छी होगी। अच्छी फिटिंग, उपरोक्त में सभी। देखते हैं आगे, कौन सा कपड़ा 10 सेंटीमीटर तक श्रिंक करता है? देखिए कौन सा कपड़ा ऐसा 10 सेंटीमीटर तक श्रिंक करता है? टसर है, मलमल है, लीलन है, फरालिन है। तो कौन सा वो है? वो है आपका लीलन का कपड़ा। कपड़ा बनाने के लिए हमें किन बातों का ध्यान ज्ञान होना चाहिए? देखिए कपड़ा हम बना रहे हैं तो हमको कुछ नॉलेज होना चाहिए, ऐसा तो है नहीं हम कैसे भी कटिंग स्टिचिंग करने बैठ जाएंगे। तो हमको कुछ चीज़ें ऐसी है जिसके बारे में नॉलेज होगा तभी हम वो काम सही तरीके से कर पाएंगे। तो वही पूछा जा रहा क्या चीज़ है वो। सही ड्राफ्टिंग का ज्ञान, कपड़े का सही लेआउट, ऑप्शन सी है पैटर्न बनाने का ज्ञान, ऑप्शन डी है उपरोक्त में सभी। तो सभी की सभी चीज़ें हमको ड्राफ्टिंग के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए, लेआउट कैसे करते हैं, लेआउट के बारे में भी सही जानकारी होनी चाहिए, पैटर्न बनाने का ज्ञान भी होना चाहिए। ठीक है, हमको हर एक चीज़ के बारे में नॉलेज होना चाहिए। ड्राफ्टिंग क्या है, कैसे ड्राफ्टिंग करते हैं, लेआउट क्या होता है, लेआउट कैसे किया जाता है, ठीक है, पैटर्न क्या होता है, पैटर्न कैसे बनाए जाते हैं, कितने प्रकार के पैटर्न होते हैं, सभी के बारे में हमको पता होना चाहिए। तो उपरोक्त में सभी। अब आगे देखते हैं, सीम अलाउंस किसे कहते हैं। सीम अलाउंस किसे कहते हैं उसके बारे में बात की जा रही है। ऑप्शन ए है दो कपड़े जोड़ने को, ऑप्शन बी है सिलाई के लिए दी गई मार्जिन को, ऑप्शन सी है ड्राफ्ट बनाने को, ऑप्शन डी है उपरोक्त में सभी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सिलाई के लिए दी गई मार्जिन को। ठीक है, हम सीम अलाउंस कहते हैं। चलिए ये तो आपके आज के क्वेश्चन रहे। इतने क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बता दिए जिससे थोड़ा सा आइडिया मिल जाए आप लोगों को पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, क्योंकि एंट्रेंस वाले बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं। भाई वाकई में बात कंफ्यूजिंग है, फर्स्ट टाइम एंट्रेंस दे रहे हैं तो कन्फ्यूज़न तो रहता ही है। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। और ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करने के लिए फिर से बता देती हूँ, संतानवे इक्कीस बहत्तर पंद्रह पिछहत्तर, ठीक है, nine seven two one seven two one five seven five, इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट करके ऑनलाइन क्लासों को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे पास में entranceexam की भी क्लासें चलती हैं और जिनका CITS में एडमिशन हो जाता है CITS की भी क्लासें मेरे पास में चलती हैं। तो जिसको entranceexam की क्लासें ज्वाइन करनी होगी, अभी तो फ्री वाली चल रही है, अभी तो आपके पास में उतना टाइमिंग है नहीं, लेकिन अगले साल के लिए जिसको ज्वाइन करनी होगी वो भी इस नंबर पे कांटेक्ट करके ज्वाइन कर सकता है। जिसको इस साल फ्री वाली क्लासें ज्वाइन करनी होगी वो भी, और जिसका एडमिशन हो जाएगा वो अगर ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहता है तो वो भी इस नंबर पे आप कांटेक्ट करके ऑनलाइन कोचिंग को ज्वाइन करके अच्छे से अच्छा नंबर आप ला सकते हैं। चलिए उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी ही आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आती हूँ नई जानकारी के साथ में। Thank you.